नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को शिक्षक भर्ती से संबंधित सभी अपडेट समय समय पर मिलते रहे उसी क्रम में दोस्तों आज ये अपडेट है आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया के बारे में कि कितने का बैंक ड्राफ्ट लगना है, कौन सा हलफनामा लगना है और क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों आइए हम लोग बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया, पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में ये जो बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी कोई वैकेंसी से संबंधित, कोई भर्ती से संबंधित कोई अपडेट होगा तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों ये जो आधिकारिक विज्ञप्ति है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी गोंडा की, और वहाँ पर ये पूरा प्रारूप उन्होंने बताया है कि किस तरीके की काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। दोस्तों जैसा कि इसमें आप लोग देख रहे हैं कि अनारक्षित महिला, अनारक्षित आरक्षित महिला और अन्य पिछड़ा वर्ग, यानी कि अलग अलग वर्ग के लोगों के लिए अलग अलग काउंटर वहाँ पर लगा रहेगा और अपने वर्ग के अनुसार आ, सभी लोगों को अपने काउंटर पर जाना, जहाँ पर मूल प्रमाण पत्र और उनकी फ़ोटोकॉपी और सभी कागज़ सहित वहाँ पर जाना होगा। जैसे पिछड़ी जाति के लिए देखिए, महिला के लिए अलग काउंटर लगा हुआ है, काउंटर नंबर है एक दो तीन चार पाँच जो आप लोग देख रहे हैं। और इसी तरीके से अनारक्षित पुरुष, अनारक्षित पुरुष और अन्य पिछड़ा वर्ग पुरुष, और इसी तरीके से एससी और एसटी के लिए और विकलांग और या भूतपूर्व सैनिकों के लिए, उनके लिए भी अलग काउंटर होगा और उसकी लिस्ट बाहर रहेगी कि किस काउंटर पर किस वर्ग के व्यक्ति को जाना है। तो इस तरीके से लोगों दोस्तों अपने अपने काउंटर पर आप लोग जाइए। और दोस्तों कागज़ कौन कौन से लगने हैं ये आप लोग देख लीजिए कि सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के पदनाम से निर्धारित आवेदन शुल्क सामान्य ओबीसी हेतु पाँच सौ रुपया, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति हेतु दो सौ रुपया, विकलांग हेतु निःशुल्क बैंक ड्राफ्ट। बैंक ड्राफ्ट के पीछे अभ्यर्थी का सूची क्रमांक, रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, पिता का नाम अनिवार्य रूप से अंकित कराएँ। दोस्तों ये तो चूंकि किसी को आपको कोई भी जिला अलॉट होगा, कोई भी जिला मिलेगा, लेकिन ये वाला bank draft common bank draft है जो सभी विद्यार्थियों को बनवाना होगा, और वो भी जो है उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के पदनाम से। तो इसको आप लोगों ने बनवा लिया होगा, नहीं बनवाया है तो अभी आप लोग बनवा के इसको रख लीजिए, चूँकि समय बहुत कम दिया गया है। और फिर दोस्तों आपका प्रशिक्षण अर्हता वाला जो प्रमाण पत्र है इसको बनवाना है, नीचे लिखा हुआ आप लोग देख रहे होंगे बीटीसी वाला, और फिर यहाँ से एक से पाँच हेतु टीटी वाला ये कागज़। और फिर नीचे तीन नंबर पर दिया हुआ कि समस्त शैक्षिक अन्य मूल अभिलेख, high school, intermediate, graduation, BTC, TT, इनकी सबकी दो सेट स्वप्रमाणित छायाप्रति आप लोग तीन सेट रखिएगा।
एवं चार पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो। दोस्तों, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो जो है कम से कम दस फ़ोटो आप लोग रखिएगा, क्योंकि हलफनामा वगैरह और अन्य कामों में भी ये फ़ोटो काम आएगी। और फिर नीचे लिखा हुआ कि निर्धारित संलग्न प्रारूप पर सौ रुपये के नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर फोटो युक्त नोटरी, उसका प्रारूप भी निर्धारित कर दिया गया कि किस प्रारूप पर ये बना, बनवाना है हलफनामा। और फिर नीचे लिखा हुआ कि समस्त शैक्षिक प्रशिक्षण एवं अन्य, यानी कि शिक्षक पात्रता परीक्षा, निवास, जाति, विकलांगता, जितने भी प्रमाण पत्र हैं, ये सब 18 आठ 2018 के पूर्व के हों। तो दोस्तों, ये जो है, ये मैं पहले से ही आप लोगों ने इनको बनवा लिया होगा। फिर नीचे दिया हुआ कि पहचान पत्र की छाया प्रति आवेदन पत्र में अंकित पहचान पत्र का ही हो, जिसका मूल प्रति से मिलान कर लिया जाए। तो दोस्तों, आप पहचान पत्र में आधार कार्ड को यूज़ करिएगा। आधार कार्ड में ज़्यादा सही रहते हैं अक्षर वगैरह। आप लोगों का आप लोग वही पहचान पत्र लगाइएगा पहले, जिस जो नाम आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट में हो और आपके वोटर कार्ड में भी हो, उसको प्राथमिकता में रखिएगा। और उसके बाद से अगर आप लोग आधार कार्ड का भी इसमें यूज कर सकते हैं। फिर दोस्तों, उसके बाद में नीचे लिखा हुआ कि शिक्षा मित्रों का सक्षम अधिकारी द्वारा निर्गत अनुभव प्रमाण पत्र। चलिए ये तो ठीक है। फिर आठ नंबर आठ पर लिखा हुआ कि यदि किसी अभ्यर्थी के आवेदन में कोई त्रुटि हो तो सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के पत्रांक इतने के द्वारा वर्णित व्यवस्था। तो दोस्तों, इसके बारे में पहले चर्चा कर चुके हैं पिछले वीडियो में कि अगर कोई किसी आवेदन में कोई त्रुटि हो गई है तो वो जिला स्तर पर कमेटी एक बनाई गई है और वो जिला समन्वय जो समिति है वो इसका में सुधार करेगी। वो केवल उसमें खास बिंदु हैं, केवल वहीं पर संशोधन होगा, हर जगह संशोधन नहीं होगा। और फिर दोस्तों नीचे लिखा हुआ है कि सूची में, ये तो खैर कोई खास बात नहीं है। तो दोस्तों यही मुख्य बातें हैं कि ये हलफनामा और आपको फ़ोटो कॉपी कितनी करवानी है और, और पूरे मूल प्रमाण पत्र, ये सब आप लोगों को वहाँ पर लेकर जाना रहेगा। दोस्तों हलफनामा कैसा रहेगा, ये है सौ रुपये का नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर पर फोटो युक्त नोटरी। ये देखिए इसमें जो है, जो लिखा हुआ गोंडा की जगह यहाँ पर आपको जो जिला अलॉट होगा वो लिखा जाएगा। ये नीचे यहाँ पर गोंडा लिखा हुआ है एक जगह और एक जगह नीचे और भी कहीं लिखा हुआ है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको अपने अपने जिला उसमें लिखना होगा और ये पूरा आपको तो ये वहीं पर मिल जाएगा जहाँ पर काउंसलिंग होगी, उसी के बाहर लोग आ जाते हैं और वहाँ पर भी ये मिल सकता है, नहीं तो आप लोग बाहर भी इसको बनवा के पहले से भी इसको रख सकते हैं।
कि आ, आ, मैं ट्रांसफ़र नहीं करवाऊंगा या मेरी एक से अधिक पत्नी नहीं है इस या मैं मेरी कोई दूसरी जॉब नहीं है सरकारी, मेरे पास मैं इनकम टैक्स, बहुत सारे इस तरीके का पूरा लिखा हुआ है। मेरे जितने भी डॉक्यूमेंट्स इनकी ज़िम्मेदारी मेरी है, यही सब पूरा इसमें लिखा हुआ है। तो दोस्तों ये शपथ पत्र। तो दोस्तों ये हो गई आज की अपडेट और फिर मिलते हैं किसी और अपडेट के साथ में। इसी तरीके के वीडियो प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो पसंद आते हो तो दोस्तों लाइक अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।